Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि बिना theta decay के हम हेजिंग किस तरह से कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि आप मुझे बताइए कि बिना theta decay के हम हेजिंग किस तरह से कर सकते हैं, क्या वो तरीका है जिससे बिना टाइम डिके के और हम हेजिंग लगा सकते हैं। तो इस सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा वीडियो में, लेकिन अभी आप सोचिए, अपना आंसर दीजिए और अपने पास रखिए कि वो क्या तरीका है जिससे आप बिना theta decay के हेजिंग कर सकते हो। तो देखिए होता क्या है, जब हम ऑप्शन सेलिंग करके काम करते हैं तो यहाँ पे हमारा रिस्क है वो अनलिमिटेड होता है, प्रॉफिट है वो तो लिमिटेड होता है, लेकिन जो रिस्क है वो अनलिमिटेड होता है। हमें कितना भी लॉस हो सकता है जब हम ऑप्शन सेलिंग करके काम करते हैं। और यही वजह है कि हम हमेशा हेज लेके चलते हैं ताकि ओवरनाइट रिस्क जो है उसको हम मिनिमाइज कर सकें। अगर मार्केट में कोई ब्लैक स्वान इवेंट होता है तो वहां पे हेजिंग हमें बचा ले, इस वजह से हम हमेशा हेजिंग करके चलते हैं। लेकिन हेजिंग का एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है और वो ड्रॉबैक क्या है वो मैं आपको पहले बता देता हूं। मान लीजिए मैंने एक 18500 का कॉल ऑप्शन सेल किया है, अभी मार्केट ट्रेड कर रहा है 18000 पे, तो मैंने ऊपर जाके और 18500 का एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया है। अब जब मार्केट ऊपर जाएगा तो 18500 तक तो मैं सेफ हूं, लेकिन उसके बियॉन्ड अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मुझे लॉस आना शुरू होगा। तो मैं क्या करूंगा, मैं एक कॉल ऑप्शन खरीद लूंगा 18600 का या लेट से 18700 का, मतलब मैं और आउट द मनी में जाके और एक कॉल ऑप्शन को बाई कर ले रहा हूं। तो ये जो कॉल ऑप्शन मैंने बाई किया है ये बेसिकली मैंने एक हेज बाई किया है, एक प्रोटेक्शन बाई किया है। अब क्या होगा, अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मेरा रिस्क का वो कैप हो गया है, अब इस ट्रेड में मुझे अनलिमिटेड लॉस नहीं होगा। जब मैंने कॉल ऑप्शन को सेल कर रखा था नेकेड, मैंने 18500 के कॉल ऑप्शन को सेल किया, वहां पे ऊपर अगर मार्केट जाता तो मेरा रिस्क था वो अनलिमिटेड था। लेकिन जब मैंने ऊपर एक हेज बाई कर लिया, मैंने एक 18600 या 700 का कॉल ऑप्शन बाई कर लिया, तो अब मेरा जो रिस्क है वो डिफाइंड हो गया है। अब अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो हेजिंग है ये मुझे बचा लेगी, जो कॉल ऑप्शन मैंने सेल किया है उसमें तो मुझे लॉस आएगा, लेकिन उस लॉस के लिए अब मैंने जो हेज बाई किया है वो कंपनसेट करेगा। तो इस तरह से मैंने कॉल ऑप्शन बाई करके और मेरे रिस्क को डिफाइन कर दिया है, मैंने एक हेज को बाई कर लिया है। लेकिन इस हेजिंग में ड्रॉबैक क्या है कि जो मैंने ऑप्शन बाई किया है उसमें theta decay है वो मेरे अगेंस्ट काम करेगा। देखिए theta decay है वो Option Sailor का फ्रेंड होता है, लेकिन ऑप्शन बायर है उसके theta decay अगेंस्ट काम करता है। तो जो मैंने ऑप्शन सेल किया है वहां पे तो टाइम वैल्यू हर रोज टूटेगी तो वो मेरा प्रॉफिट होगा, लेकिन जो मैंने हेज बाई किया है वहां पे टाइम वैल्यू जो टूटेगी वो मेरा लॉस होगा। क्यों? क्योंकि मैंने वो ऑप्शन बाई किया है। तो इस तरह से हेज करने का ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक होता है कि यहाँ पे टाइम वैल्यू हमारे अगेंस्ट वर्क करती है। अब अगर मार्केट यहाँ से 1000 पॉइंट ऊपर चला जाता है तो हेजिंग है वो परफेक्टली मुझे बचा लेगी, लेकिन लेट से मार्केट ऊपर तो जाता है लेकिन 18500 जहां का मैंने कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है वहीं पे जाके और मार्केट एक्सपायर हो जाता है, तो जो मैंने हेजिंग बाई की है वो जीरो हो जाएगी और वो मेरा लॉस होगा। हालांकि इस ट्रेड में मुझे प्रॉफिट होगा क्योंकि मैंने जो 18500 का कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है वो भी जीरो हो जाएगा, तो वो मेरा प्रॉफिट होगा। लेकिन जो मैंने हेज बाई किया है वो मेरा लॉस हो जाएगा, उतना मेरा प्रॉफिट है वो कम हो जाएगा क्योंकि हेजिंग के लिए मैंने जो पैसा पे किया था वो पूरा जीरो हो गया। तो इस तरह से ऑप्शन बाय करके हम हेज कर तो सकते हैं, लेकिन उसका ड्रॉबैक क्या है कि यहाँ पे theta decay है वो हमारे अगेंस्ट वर्क करता है। तो अब आपका सवाल होगा कि फिर वो क्या तरीका है जिससे हम बिना theta decay के हेजिंग कर सकते हैं। तो देखिए, अगर आप हेजिंग ऑप्शन के थ्रू ना करके और फ्यूचर के थ्रू करते हैं तो वहां पे किसी तरह का कोई theta decay नहीं होगा, किसी तरह की कोई टाइम वैल्यू नहीं टूटेगी। इसका मतलब क्या हो गया, जैसे मैंने 18500 का कॉल ऑप्शन सेल किया तो जब मार्केट 18500 पे चला जाएगा तो वहां पे मैं एक फ्यूचर को बाय कर लूंगा। तो इससे क्या होगा, जितना मार्केट ऊपर जाएगा उतना ही मुझे लॉस होगा। मेरा लॉस है वो अनलिमिटेड है, जो 18500 का कॉल ऑप्शन मैंने सेल कर रखा है उसमें मेरा लॉस अनलिमिटेड है। तो मार्केट जितना ऊपर जाएगा उतना ही मुझे लॉस होगा उस बेचे हुए कॉल ऑप्शन में। लेकिन क्योंकि अब मैं फ्यूचर को बाय कर रहा हूं तो जितना मार्केट ऊपर जाएगा उतना ही मुझे प्रॉफिट होगा फ्यूचर में। तो जितना लॉस मेरे को सेल किए हुए कॉल ऑप्शन में होगा उतना ही प्रॉफिट मुझे फ्यूचर में हो जाएगा जो मैंने बाई किया है। और अगर मार्केट 18500 पे ही आके एक्सपायर होता है, जैसा कि हमने अभी सिनेरियो डिस्कस किया था कि मार्केट 18500 पे ही जाके एक्सपायर हो जाता है, तो मैंने जो हेज बाई किया था वो जीरो हो जाएगा और वो मेरा लॉस होगा। लेकिन इस केस में जहां पे आप फ्यूचर को बाई कर रहे हो, लेट से मार्केट जब 18500 पे पहुंचा जहां का आपने कॉल ऑप्शन सेल कर रखा था, वहां पे आपने एक फ्यूचर को बाई कर लिया। अब मार्केट घूम फिर के वहीं पे रहता है और 18500 पे मार्केट एक्सपायर होता है, तो जो आपने कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है वो वर्थलेस एक्सपायर होगा और वो आपका प्रॉफिट हो जाएगा। और क्योंकि फ्यूचर भी आपने 18500 पे बाई किया था और मार्केट घूम फिर के वापस 18500 पे ही है, तो फ्यूचर में आपको किसी तरह का कोई लॉस नहीं होगा, आपका जीरो प्रॉफिट जीरो लॉस होगा। क्यों? क्योंकि जहां पे आपने फ्यूचर को बाई किया है मार्केट वहीं पे खड़ा है, तो इस वजह से फ्यूचर में आपको किसी तरह का कोई लॉस नहीं होगा। याद रखिए, फ्यूचर में किसी तरह की कोई टाइम वैल्यू नहीं होती है। टाइम वैल्यू का जो कॉन्सेप्ट है ये सिर्फ और सिर्फ ऑप्शंस में होता है। फ्यूचर में आपको सिर्फ एक ही तरीके से प्रॉफिट और लॉस होता है और वो तरीका क्या है, डायरेक्शन। अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो आपको फ्यूचर में प्रॉफिट होगा, अगर मार्केट नीचे जाएगा तो आपको फ्यूचर में लॉस होगा। और सेम अगर आप फ्यूचर को सेल करते हो तो मार्केट नीचे गया तो आपको प्रॉफिट होगा, मार्केट ऊपर गया तो आपको लॉस होगा। तो इस वजह से फ्यूचर है, इसमें सिर्फ एक ही डिसाइडिंग फैक्टर होता है और वो डायरेक्शन होती है। बाकी ये जो फैक्टर होते हैं जैसे वॉलेटिलिटी होगी या theta decay हो गया, ये सारे ऑप्शंस के कॉन्सेप्ट है, फ्यूचर में ये चीजें नहीं होती हैं। तो जब आप फ्यूचर के थ्रू हेजिंग करते हो तो फिर आपको डरने की जरूरत नहीं है कि मार्केट में वॉलेटिलिटी गिर रही है, मार्केट में वॉलेटिलिटी ऊपर जा रही है।
या हर एक पासिंग डे के साथ मेरी टाइम वैल्यू है वो टूट रही है, theta decay आ रहा है, इस चीज से आपको डरने की जरूरत नहीं है। अगर मार्केट वहीं पे रहता है तो एक महीने बाद भी आपको ना प्रॉफिट होगा ना लॉस होगा। लेकिन हाँ, अगर आपने ऑप्शन को बाई किया होता और मार्केट एक महीने बाद भी घूम फिर के वहीं पे रहता तो जो आपने प्रीमियम पे किया है वो सारा जीरो हो जाता और वो आपका लॉस होता। तो ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक होता है जब आप ऑप्शंस के थ्रू हेजिंग करते हो तो वहां पे theta decay है वो आपके अगेंस्ट वर्क करता है। अगर मार्केट में कुछ भी नहीं हुआ तो आपका प्रॉफिट है वो कम हो जाएगा जो आपने प्रीमियम पे किया है हेजिंग के लिए उससे। लेकिन अगर आप फ्यूचर के थ्रू हेजिंग करते हो तो क्योंकि वहां पे किसी तरह का कोई theta decay नहीं होता तो इस वजह से मार्केट अगर वहीं पे रहता है तो आपको हेजिंग में किसी तरह का कोई लॉस नहीं होगा। जो आपका ओरिजिनल ट्रेड है वहां पे आपको प्रॉफिट हो रहा है और हेजिंग में आपको theta decay की वजह से किसी तरह का कोई लॉस नहीं हुआ। जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे सिर्फ एक ही डिसाइडिंग फैक्टर होता है प्रॉफिट और लॉस का, और वो है डायरेक्शन। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में मैंने आपको ये बताया है कि फ्यूचर से हेजिंग करने में हमें क्या एडवांटेज मिलता है ओवर ऑप्शन से हेजिंग करने में। देखिए, हेजिंग हम दो तरीके से कर सकते हैं, या तो हम ऑप्शन को बाय कर लें या हम फ्यूचर को बाय सेल कर दें। तो ऑप्शन को बाय करके जो हेज करते हैं उसके ऊपर आपको क्या एडवांटेज मिलता है जब आप फ्यूचर से हेज करते हो, वो मैंने आज आपको बताया है। और सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है कि मार्केट अगर मूव करता है, पूरे महीने मार्केट ऊपर जाता है नीचे जाता है, मार्केट अगर वाइल्ड स्विंग देता है तो वहां पे ऑप्शन है उसमें कई फैक्टर हैं जो उसको इफेक्ट करेंगे। मार्केट अगर वाइल्ड स्विंग दे रहा है तो वॉलेटिलिटी है वो भी प्रीमियम्स को इफेक्ट करेगी और हर एक पासिंग डे के साथ theta decay तो हो ही रहा है। तो इस वजह से जो ऑप्शन बाय करके जब आप हेज करते हो तो वहां पे कई फैक्टर इन्वॉल्व हो जाते हैं। और अगर मार्केट में कोई यूनिडायरेक्शनल मूव नहीं आता है, मार्केट एक रेंज में रह जाता है कि मार्केट पूरे महीने तो वाइल्डली घूमता रहा लेकिन लास्ट में जहां पे आपने बाय किया था वहीं पे आके एक्सपायर हो गया, तो आपने जितना भी प्रीमियम पे किया है वो सारा जीरो हो जाएगा। लेकिन वहीं आपने अगर फ्यूचर को बाय किया है तो वहां पे इस तरह की किसी सिचुएशन को आपको फेस नहीं करना होगा। वहां पे अगर मार्केट पूरे मंथ वाइल्ड मूव देता रहा और लास्ट में वहीं पे आके सेटल हो गया जो आपका बाइंग प्राइस था, तो वहां पे आपको किसी तरह का कोई लॉस नहीं होगा। तो चलिए, एक एडवांटेज तो ये हो गया कि जब आप फ्यूचर से हेजिंग करते हो तो यहाँ पे theta decay नहीं होता है, theta decay आपके अगेंस्ट वर्क नहीं करता है, जो कि अगर आप ऑप्शन बाय करके करते तो वहां पे करता। तो एक एडवांटेज तो ये हो गया। अब बात करते हैं दूसरे एडवांटेज की। तो अगर आप फ्यूचर से हेजिंग करते हो तो दूसरा एडवांटेज आपको ये मिलता है कि फ्यूचर है ये आपको परफेक्ट हेज देता है। जो ऑप्शन आप बाई करते हो वो आपको परफेक्ट हेज नहीं देगा, वो एक पॉइंट के बाद परफेक्ट हेज देगा। लेकिन जब आप फ्यूचर को बाई करते हो तो फ्यूचर आपको परफेक्ट हेज देता है। देखिए, परफेक्ट हेज का मतलब क्या हुआ कि जितना लॉस आपको बेचे हुए कॉल या पुट ऑप्शन में होगा उतना ही प्रॉफिट आपको फ्यूचर में हो जाएगा। मतलब अगर मार्केट आपके अगेंस्ट कंटिन्यू करता है मूव करना तो वहां पे आपको किसी तरह का कोई लॉस नहीं होगा। जितना लॉस आपको बेचे हुए कॉल या पुट ऑप्शन में होगा उतना ही प्रॉफिट आपको फ्यूचर में हो जाएगा।
लेकिन जब आप कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन को बाई करके, जब आप ऑप्शन बाइंग करके हेजिंग करते हो तो वो परफेक्ट हेज नहीं होता है। हालांकि उसको हम परफेक्ट हेज बोल सकते हैं, एक पॉइंट के बाद वो परफेक्ट हेज बन जाता है, लेकिन जो स्ट्राइक का डिफरेंस है और जो प्रीमियम आपने पे किया है वो आपका लॉस बन जाता है। उसके बाद ही वो आपको परफेक्ट हेज देना शुरू करेगा, जो प्रीमियम आपने पे किया है वो आपका लॉस हो जाता है। तो ये दूसरा एडवांटेज है कि फ्यूचर है वो आपको परफेक्ट हेज प्रोवाइड करवाता है। तो वीडियो के शुरू में मैंने आपसे जो सवाल पूछा था कि वो क्या तरीका है जिससे बिना theta decay के हम हेजिंग कर सकते हैं, तो अब आप ऑनेस्टली कमेंट करके बताइए कि आपका जवाब सही था या गलत था। अब देखिए, मैंने आपको ये तो बता दिया कि फ्यूचर में आपको किस तरह के एडवांटेज मिलते हैं, लेकिन आपको बहुत ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जहां पे एडवांटेज होते हैं उसकी अदर साइड भी होती है, इसके कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। और डिसएडवांटेज सबसे बड़ा क्या है जब आप फ्यूचर से हेजिंग करते हो तो, कि मार्केट अगर यूनिडायरेक्शनली आपके अगेंस्ट जा रहा है तब तो ठीक है, वहां पे फ्यूचर आपको परफेक्टली हेज कर रहा है, आपको बेचे हुए कॉल या पुट ऑप्शन में जितना लॉस होगा उतना ही प्रॉफिट आपको फ्यूचर में हो जाएगा। लेकिन आपके फ्यूचर से हेज करने के बाद और अगर मार्केट रिवर्स हो जाता है तो फिर फ्यूचर में आपका लॉस है वो अनलिमिटेड होगा और आपने जो ऑप्शन सेल कर रखा है उसमें आपका प्रॉफिट है वो लिमिटेड होगा। क्यों? क्योंकि जब हम ऑप्शन सेलिंग करके काम करते हैं तो हमारा प्रॉफिट होता है वो लिमिटेड होता है, जितना क्रेडिट हमने रिसीव किया है वही हमारा मैक्सिमम प्रॉफिट होता है। तो आपके फ्यूचर से हेज करने के बाद अगर मार्केट रिवर्स हो जाता है तो जितना क्रेडिट आपने रिसीव किया है ऑप्शन को सेल करके उतने तक तो वो फ्यूचर को हेज करेगा, लेकिन उसके बियॉन्ड वो फ्यूचर को हेज नहीं करेगा। और क्योंकि मार्केट रिवर्स हो चुका है तो आपने जो फ्यूचर से हेजिंग की थी उसमें अब आपको अनलिमिटेड लॉस होगा। फ्यूचर में आपका प्रॉफिट है वो भी अनलिमिटेड होता है, आपका लॉस है वो भी अनलिमिटेड होता है। और ऑप्शन को जब आप सेल करते हो तो आपका प्रॉफिट है वो तो लिमिटेड होता है, लेकिन लॉस है वो अनलिमिटेड होता है। तो ऑप्शन के अनलिमिटेड लॉस को परफेक्टली हेज कर रहा था फ्यूचर का अनलिमिटेड प्रॉफिट, लेकिन जब मार्केट रिवर्स हो गया तो फ्यूचर में जो आपको अनलिमिटेड लॉस होगा उसको आपका बेचा हुआ ऑप्शन जिसमें आपका प्रॉफिट लिमिटेड है वो हेज नहीं कर पाएगा, एक पॉइंट तक ही वो हेज करेगा और उस पॉइंट के बाद आपका फ्यूचर में लॉस है वो अनलिमिटेड हो जाएगा। तो ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है, ये आपको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। अगर आप फ्यूचर से हेजिंग करने का सोचते हो तो इस चीज को आपको हमेशा ध्यान में रखनी है। तो बेसिकली मैंने आपको ये बताया है कि ये भी एक तरीका है जिससे आप हेज कर सकते हो। हम थोड़ा-थोड़ा करके अब एडवांस लेवल पे जा रहे हैं। मैं मोर देन 200 वीडियोस डाल चुका हूं, तो अब हम थोड़ा-थोड़ा करके एडवांस लेवल पे जाएंगे तो फ्यूचर से भी हम हेजिंग कर सकते हैं, ये मैंने आपको बताया है। अब किसी और वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये तरीका आपको कब अपनाना चाहिए, कब आपको फ्यूचर को यूज करके हेजिंग करनी चाहिए। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.